Hello everyone, Union Public Service Commission civil services examination 2023 की नोटिफिकेशन रिलीज हो चुकी है, जिसकी एप्लीकेशन आज से स्टार्ट है एक दो दो हज़ार तेईस से और लास्ट डेट अप्लाई करने की इक्कीस दो दो हज़ार तेईस तक है। एंड इसका जो आपका एग्ज़ामिनेशन है वो ट्वेंटी एट फाइव दो हज़ार तेईस में आपका एग्ज़ामिनेशन प्री का एग्ज़ामिनेशन होगा। इसमें जो आपने अप्लाई करना है उसमें आपको ये बताया गया है वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो अब upsc ने कर दी थी वन टाइम रजिस्ट्रेशन, कि जो आपने पहले जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई किया होगा और आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए होंगे वो उसी में ही रहेंगे और आपको बार बार डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड इसमें मॉडिफिकेशन इन आपकी वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल में दिया गया है। In case candidate want to effect any change in her one time registration profile, it shall be allowed only once in the lifetime after the registration of one time registration platform. The change of OTR profile data shall be available till expiry of 7 days from the next day after the closure of application window. अगर आप, आप अपनी वन टाइम रजिस्ट्रेशन में मॉडिफाई कुछ करना चाहते हो, अगर आपसे कुछ गलती से भर दिया हो तो उसको आप चेंज कर सकते हैं जब आपकी एप्लीकेशन क्लोज़ हो जाएगी। जैसे सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की एप्लीकेशन 21 को क्लोज होगी तो आप 28 तक उसमें कुछ कोई ना कोई मॉडिफिकेशन कर सकते हो, उसके बाद आपकी मॉडिफिकेशन नहीं होगी और जो आपने फिल किया होगा वो ही आपकी एप्लीकेशन में शो होगा। एंड जो आपकी मॉडिफिकेशन विंडो इसमें बताई गई है ओपन 22 से ओपन हो जाएगी और 28 तक रहेगी। तो अगर आपने आपसे कुछ फॉर्म भरते टाइम गलती हो जाए तो आप इसको करेक्ट कर लेना 22 से 28 तक। एंड इसमें लास्ट डेट 21 फेब है। एंड इसमें बाकी सब ये सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के बारे में बताया है कि इसमें कौन-कौन सी जो आपका candidate should note there will be a penalty of negative mark of the wrong answer by candidate objective type question paper में वो आपको सब बताया गया है। एंड ये सब कंडीशन बताई गई है इसमें। एंड बाकी आपकी पोस्ट के नेम दिए गए हैं कि कौन सी पोस्ट इसमें होती है। एंड इस बार इसमें टोटल वैकेंसीज अप्रॉक्सीमेटली इन्होंने बताया है एक हज़ार एक सौ पाँच वैकेंसी बताई गई है, which include thirty seven vacancy reserved for the person with the benchmark of disability category, seven vacancies आपकी candidate for blindness of the low vision and five vacancy आपकी जो डेफ और हार्ड ऑफ हियरिंग होते हैं उनके लिए है, and fifteen vacancy for the locomotor disability के लिए है। एंड जो आपकी टेन वैकेंसीज है वो मल्टी डिसेबिलिटी पर्सनस के लिए रिजर्व्ड की गई है। तो ये आपकी टेंटेटिव वैकेंसी है, इसमें इंक्रीज़ भी हो सकता है और डिक्रीज़ भी हो सकती है, इसमें कोई फिक्स नहीं बताया गया है अभी।
एंड बाकी ये कैटेगरी वाइज दिया गया है कि कौन कौन सी डिसेबिलिटी के लिए कैसे यहाँ से आपने जो person with benchmark disability along with the physical requirement and the functional classification, ये उन कैंडिडेट के लिए बताया गया है। ये यहाँ से चेक करके जिस भी पोस्ट में लिए आपने अप्लाई करना होगा कर सकते हैं। एंड इस नोटिफिकेशन का लिंक को मैं अपने telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से आप ओपन करके इसको डाउनलोड कर सकते हो नोटिफिकेशन को। एंड अप्लाई करने का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप अप्लाई कर लेना। एंड ये आपके सेंटर दिए गए हैं, जो भी आपके नियर बाई सेंटर होगा उसमें आप अप्लाई कर लेना। एंड जिसमें because जब जितने जल्दी आप अप्लाई करोगे उतने जल्दी आपको आपका नियर बाई सेंटर दे दिया जाएगा। एंड ये सब एग्जामिनेशन के बारे में एंड एलिजिबिलिटी कंडीशन बताई गई है, तो आप एलिजिबिलिटी कंडीशन चेक कर लेना एंड अप्लाई कर लेना। और इसमें कैंडिडेट की एज लिमिट आपकी ट्वेंटी वन से स्टार्ट होती है and thirty two year of the age तक आप अप्लाई कर सकते हो। बाकी इसमें as per category age relaxation भी दिया गया है, वो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से चेक कर लेना एंड अप्लाई कर सकते हो। एंड बाकी ये आपकी मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह सब बताया गया है, इसमें ग्रेजुएट होना चाहिए कैंडिडेट। एंड बाकी ये नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट बताए गए हैं, जो एस सी एस टी उनके लिए तो अनलिमिटेड होते हैं, ओ बी सी के लिए नाइन और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट में nine for general E W S O B C and unlimited for S C S T के लिए दिए जाते हैं। तो ये सब आप यहाँ से चेक कर लेना। और इसमें कुछ मेडिकल स्टैंडर्ड दिए गए हैं और एप्लीकेशन फ़ी आपकी हंड्रेड होती है for other other candidate accepted female S C S T और person with benchmark with disability, इनके लिए कोई फ़ीस नहीं होती और बाकी के लिए हंड्रेड फीस होती है। तो आप सब ये चेक कर लेना। एंड इसमें जो नेक्स्ट नोटिफिकेशन आई है आपकी, ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज की आई है, इसकी भी ट्वेंटी वन से स्टार्ट होगी बिकॉज़ इनका जो फर्स्ट फेज एग्जामिनेशन होता है प्रीलिमिनरी वो सेम होता है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन का भी और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन का भी। तो इसमें भी वही सेम आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन होगा आपका, और अगर आपने कुछ गलत भर दिया होगा तो बाईस दो दो हज़ार तेईस से अट्ठाईस दो हज़ार तेईस तक आप इसको ठीक कर सकते हो। एंड प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन तो आपका सेम ही होता है। बाकी इस नोटिफिकेशन को भी मैं अपने telegram channel पर डाल दूँगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको ओपन करके डाउनलोड कर लेना। एंड अप्लाई करने का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको अप्लाई भी कर लेना। एंड इसमें भी फ्रेश सर्विस में भी सब आपको बताया गया है, लगभग अप्लाई करने का सिस्टम इसमें सेम ही होता है। एंड फर्स्ट पेज एग्जामिनेशन भी आपका इसमें सेम ही होता है। इसमें टोटल वैकेंसीज अप्रोक्सीमेटली 150 बताई गई है, तो आप ये चेक कर लेना सब। Thank you everyone.